दोस्तों, प्याज, टमाटर, लहसुन की ग्रेवी में तो बहुत बार पनीर की सब्ज़ी हम लोग बनाते हैं। चलिए आज बनाते हैं, ना प्याज यूज़ करेंगे, ना लहसुन यूज़ करेंगे, ना टमाटर। पनीर यखनी बहुत टेस्टी बनेगी और इसको हम बनाएँगे दही और काजू की ग्रेवी के साथ और कुछ खास मसाले इसमें डालेंगे। मसाले वही रोज़मर्रा के किचन वाले होंगे, लेकिन उसे कुछ खास तरीके से डालेंगे। तो बस कैसे बनेगी ये पनीर यखनी, आप वीडियो में पूरे मेरे साथ बने रहिए। लास्ट तक वीडियो आपको देखना पड़ेगा, तभी आप बेहतरीन सब्ज़ी बनाकर तैयार कर पाएँगे।
वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, हमेशा की तरह एक रिक्वेस्ट, अगर रेसिपी अच्छी लगे तो ट्राई करिए, लाइक करिए, अपनों के साथ शेयर करिए और जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर लें, जिससे हर नई रेसिपीज के नोटिफिकेशन उनको मिलते रहें।
तो सबसे पहले मैं ले रही हूँ आधा कप काजू। आपके पास टुकड़े वाले काजू हो तो आप वो भी ले सकते हैं। और इसे मैं गर्म पानी में भिगो कर रख दूँगी। 10-15 मिनट में या 20 मिनट में ये काजू अच्छे से फूल जाएँगे। अब एक पैन लिया है और इसमें डाल रही हूँ मसाले। तो मैं डाल रही हूँ धनिया साबुत, जीरा, इसी के साथ जाएगा इसमें सौंफ और काली मिर्च के दाने। आठ से दस, दो सूखी लाल मिर्च, आठ से दस लौंग और चार छोटी इलायची। इसको अच्छे से भूनेंगे बिल्कुल लो फ्लेम पर। जब तक इसमें सौंधी सौंधी महक नहीं आ जाएगी, तब तक इसे हम लो फ्लेम पर भूनते रहेंगे। और अब ये मसाला भूनकर तैयार है, इसको ठंडा कर लेते हैं। और ठंडा होने के बाद इसे दरदरा हम मिक्सी के जार में डालकर पीसेंगे। तो देखिए मिक्सी के जार में मैंने ठंडा होने के बाद डाल दिया है और अब इसको दरदरा सा पीस लीजिए। दोस्तों, अगर मसाला ज़्यादा भी बन जाएगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम किसी और सब्जी में इसे यूज़ कर लेंगे। किसी भी सूखी सब्जी में आप इस मसाले को डालेंगे, बहुत ही बढ़िया ये मसाला का टेस्ट आएगा। और अब लिया है मैंने पनीर, तो मैंने पनीर लिया है 400 ग्राम और इसको मैं काट लूँगी। दोस्तों, वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, स्टेप बाय स्टेप रेसिपी समझाती हूँ जिससे आप लोगों को बनाने में कोई दिक्कत ना आए। यदि आप लोग मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चलिए फटाफट सब्सक्राइब करिए चैनल को, बेल आइकॉन को प्रेस करिए कि कोई भी रेसिपी जब अपलोड करूँ मैं आपसे स्किप ना हो, हर रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो लीजिए, पनीर कट चुका है और काजू भी अच्छे से भीग कर फूल चुके हैं। अब इस पानी के साथ इस सारे काजू को मिक्सी में डालेंगे और जो पनीर काट के रखा है ना, पाँच से छः टुकड़े हमने पनीर के ले लिए और स्मूथ सा पेस्ट बनाएँगे जिससे हमारी स्मूथ सी रिच सी ग्रेवी बनकर तैयार हो। बहुत टेस्टी ये ग्रेवी बनेगी। प्याज टमाटर की ग्रेवी तो बहुत बार बनाते हैं पनीर में, आज बनाएँगे हम दही और काजू की ग्रेवी में बहुत ही टेस्टी पनीर। अब एक पैन लिया है मैंने और इसमें डाल रही हूँ बटर। बटर में आप पनीर को सौते करेंगे, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। आप चाहें तो इसे ऑयल में भी कर सकते हैं। और अब जो हमने पनीर काट के रखे हैं, सारे पनीर के टुकड़ों को मैं इसमें डाल दूँगी। और पनीर को बहुत लाल नहीं करना है, लेकिन कच्चा कच्चा भी नहीं रखना है। अच्छे से इसको हम तेज आंच पे ही लगातार चलाएँगे तो पनीर पे एक अच्छी सी ब्राउन सी, रेड सी लेयरिंग आ जाएगी। तो वो कोटिंग बस हमें पनीर पर करनी है। और आज पनीर बिल्कुल सॉफ्ट कैसे बनेगा, चुई नहीं होगा, रबड़ी नहीं होगा, वो भी मैं आपको आगे वीडियो में बताने वाली हूँ। तो देखिए पनीर अच्छे से हमारा लाल हो गया है, तो बस हमें इतना ही पनीर को लाल करना है। और अब डालूँगी इसमें पानी। पानी के अंदर पनीर बिल्कुल सॉफ्ट रहेगा जब तक हम बाकी और चीज़ करेंगे। थोड़ा सा नमक ऐड कर देते हैं और अच्छे से मिलाने के बाद इसे साइड में रख देते हैं। दोस्तों, यदि आप लोग को मेरी रेसिपी में कुछ भी पूछना हो तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं। और अब गैस पे आ चुकी है कढ़ाई। कढ़ाई में डाल रही हूँ मैं रिफाइंड ऑयल और साथ ही इसके डाल रही हूँ बटर। ऑयल के साथ बटर मिलेगा, बहुत टेस्टी, बहुत ही बढ़िया स्वाद आने वाला है सब्जी का। तो बटर भी इसमें मेल्ट हो चुका है। हरी मिर्च डाल रही हूँ लंबाई में काट कर, दो तेज पत्ते डाले हैं मैंने। अदरक को डाल रही हूँ कूट कर, कोई लहसुन नहीं, कोई प्याज नहीं, कोई टमाटर नहीं। और अब अदरक का कच्चापन हम इसको भून कर निकाल देंगे, जिससे अदरक हमारी कच्ची ना रहे और हमारी सब्जी बहुत अच्छी बने। और अब बारी आती है वो काजू और मैंने जो पनीर को पीसा था, सारे पेस्ट को इसमें डाल देते हैं और मिक्सी के जार में थोड़ा सा पानी ले लिया है। ये पानी भी हम इसमें ऐड कर देंगे, बहुत ज़्यादा पानी नहीं है, आधा कप के लगभग पानी है। तो देखिए ये पानी भी आ गया है और अब मीडियम फ्लेम पर हमें मसाले को अच्छे से भूनना है। अभी हमने इसमें कोई मसाला ऐड नहीं किया है, केवल अच्छे से इसको भूनिए जब तक ये हमारे कढ़ाई का तला ना छोड़ दे। दोस्तों नॉन स्टिक कढ़ाई में बनाएंगे बहुत अच्छी बनेगी, अगर नहीं है तो आप रेगुलर कढ़ाई में या पैन में बना सकते हैं। बस ये चलाते रहिएगा सब्जी, क्योंकि काजू की ग्रेवी है तो नीचे लगनी नहीं चाहिए। तो देखिए कितने अच्छे से हमारा काजू वाजू सब भुन के तैयार है। कढ़ाई को बिल्कुल छोड़ दिया है, मैं आपको दिखा रही हूँ। दोस्तों बहुत डिटेल में वीडियो शेयर करती हूँ, आप लोग को पसंद आती होगी। और ये लिया है एक कप दही, गैस की फ्लेम को लो कर दिया है और दही को डालते जाएंगे और इसको हम चलाते जाएंगे। तेज आंच में दही कभी मत डालिएगा, नहीं तो ग्रेवी हमारी फट सकती है। और एक बात और, दही ताज़ा लीजिएगा, बहुत खट्टा होगा तो ग्रेवी हमारी खट्टी हो जाएगी। और बस, और दही की एक बात और बताती हूँ कि दही तुरंत फ्रिज का निकला हुआ मत लीजिए, अगर फ्रिज में रखा है तो उसे पहले से निकाल कर बाहर कर दीजिए। और अब जाएगा इसमें कसूरी मेथी, इस तरह से हाथों से मसल कर डालेंगे जिससे सारा फ्लेवर हमारी ग्रेवी में आ सके। और अब आ गई उस सीक्रेट मसाले की बारी जो भून कर, कूट कर, पीस कर हमने रखा है। तो हमने अभी एक चम्मच डाला है और आप अपने स्वाद के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। तेज़ मसाले की सब्जी चाहिए तो आप थोड़ा सा और अभी डाल दीजिए, बाद में थोड़ा सा और मसाला ऐड करूंगी मैं। और अब थोड़ा सा पानी, बस आधा कप पहले डाला था, आधा कप अब डालना है। अगर राइस के साथ सर्व करना है तो पानी आप थोड़ा सा बढ़ा सकते हो। और आप कवर कर दीजिए। और अब जो पनीर हमने पानी में भिगो के रखा था। देखिए कितना सॉफ्ट है, बिल्कुल भी चुई है पनीर नहीं हुआ है। तो बस ऐसा ही पनीर हमें इस yakhni paneer recipe में चाहिए। और अब ये कवर हटाते हैं तो देखिए अच्छे से सब चीज़ मसाला हमारा भुन चुका है। तो बस अब देर किस बात की है, चलिए उस पनीर को भी हम इसमें ऐड कर देते हैं। तो सारा पनीर आ चुका है और अब जाएगा इसमें नमक। नमक हमने पहले नहीं डाला था और मसाला तो दो चम्मच में मसाला डाल रही हूँ, आपको ज़्यादा कम करना है, आप देख लेना। और जो मसाला बचा है, इसे किसी और सब्ज़ी में हम यूज़ कर सकते हैं। और आप अच्छे से मिक्स कर दीजिए इस सारी चीज़ों को। अब हमें इसमें कुछ भी ऐड नहीं करना है, बस थोड़ा सा इसमें हम डालेंगे मलाई। तो ये ताज़ी मलाई है जो दही के टेस्ट को भी बैलेंस करेगी। अगर खट्टा दही है वैसे भी बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। अगर आप क्रीम डालना चाहते हैं तो आप रेडीमेड बाजार की क्रीम भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं डाल रही हूँ घर की ताज़ी मलाई। दो चम्मच मलाई मैंने ऐड करी है। और देखिए मलाई, मसाले, पेस्ट, पनीर सब कुछ अच्छे से मिक्स है। कवर कर दीजिए पाँच मिनट के लिए और लीजिए पाँच मिनट बाद हमारी कितनी richgravy वाली पनीर की सब्जी बनकर तैयार है। ना प्याज, ना लहसुन, ना टमाटर। दोस्तों जरूर से एक बार बनाइएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा रेसिपी आप देश के किस कोने से, किस शहर से मेरी देख रहे हैं। बहुत अच्छा लगता है जब आप लोगों के कमेंट में पढ़ती हूँ, कोशिश करती हूँ रिप्लाई भी करूँ। तो चलिए रोटी के साथ, पराठे के साथ, नान के साथ, लच्छा पराठे के साथ इस पनीर यखनी को एंजॉय करिए। मैं मिलूंगी एक नई बेहतरीन रेसिपी के साथ, या फिर मैं आप लोगों के लिए कौन सी रेसिपी बनाऊं। दोस्तों अगर लच्छा पराठा की रेसिपी देखनी है तो मेरे चैनल पर ऑलरेडी अपलोड है, आप वहां से देख सकते हैं। तो चलिए बाय बाय, ओम साई राम दोस्तों।